नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक आपके टीईटी के एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है और यहाँ से टीईटी के एग्जाम में एक दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ये बहुत ही छोटा टॉपिक है और इसे याद करने की हम आपको कुछ लॉजिकल ट्रिक भी बताएंगे। सो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि इस वीडियो में हमने जितना भी टॉपिक लिया है वो आपके टीईटी के एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले आपसे एक बात कहना चाहेंगे कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए हम ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक की वीडियो लेके आते रहते हैं। तो चलिए सबसे पहले जो हम लोग देखते हैं आज का टॉपिक है कि अधिगम संबंधी कठिनाइयाँ आपके एग्जाम में पूछी गई हैं। अगर आपने प्रीवियस ईयर के टीटी के पेपर देखे होंगे तो उसमें एक से दो क्वेश्चन रहता है कठिनाइयों से संबंधित। जनरली आपको ये बुक में जल्दी मिलता नहीं है, तो आप लोग इसको जो है दो तीन बार देखेंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट जो है याद हो जाएगा। तो अधिगम संबंधी कठिनाइयाँ क्या हैं कि जब कोई बच्चा किसी नई चीज़ को सीखता है तो उसमें जो कठिनाइयाँ आती हैं उनके कुछ नाम हैं, उनके कुछ मनोवैज्ञानिक नाम दिए गए हैं, उनको आपके एग्जाम में पूछा जाता है। तो यहाँ पे हमने बताया है कि अधिगम संबंधी कठिनाइयाँ क्या हैं कि जैसे कई बार बच्चों में अनेक प्रकार की समस्याएं देखी जाती हैं जिसके कारण बच्चों को अधिगम में कठिनाई उत्पन्न होती है, जिसे अधिगम संबंधी कठिनाइयाँ कहते हैं। और इसमें जो कुछ प्रमुख कठिनाइयाँ जो एग्जाम में बार बार पूछी जाती हैं उनको हम लोग देख लेते हैं। जैसे लिखने संबंधी समस्या या विकृति, यानी किसी भी बच्चों में अगर कोई लिखने संबंधी यानी कि लिखते समय बच्चा कुछ गलत लिख रहा है तो इस प्रकार की अगर कुछ समस्या आती है तो उसको डिसग्राफिया बोला जाता है। और डिसग्राफिया से याद कर लेंगे, जिससे ग्राफ क्या होता है, लिख के बनाया जाता है या लिखा जाता है, तो यहाँ ग्राफिया से याद हो जाएगा कि लिखने संबंधी समस्या जो होती है इसको डिसग्राफिया बोला जाता है। और ज़्यादातर जो बच्चे होते हैं जो शुरुआती दौर में इनको ये समस्या लगभग सभी बच्चों को होती है कि उसको बोल सकते हैं कि भाषा का अच्छे से ज्ञान नहीं होता या फिर सीखने की जो प्रारंभिक अवस्था होती है उसमें डिसग्राफिया सभी बच्चों में पाई जाती है। यानी कि लेखन संबंधी जो अशुद्धि होती है, जो समस्या होती है, उसको डिसग्राफिया बोला जाता है। और पढ़ने संबंधी समस्या को Dislecxia बोला जाता है। और ये वर्ड अगर आपने tet का एग्जाम पहले दिया है या प्रीवियस ईयर का पेपर देखा होगा तो Dislecxia कई बार टीईटी के एग्जाम में आ चुका है। तो Dislecxia क्या होती है, पढ़ने संबंधी समस्या होती है। इसको ध्यान रखेंगे कि अगर बच्चा किसी शब्द का उच्चारण गलत कर रहा है या कोई शब्द गलत पढ़ रहा है तो इस प्रकार की जो समस्या बच्चों में पाई जाती है उसको Dislecxia बोला जाता है। तो Dislecxia आपको ज़्यादातर लोगों को पता भी होगा, कई बार एग्जाम में आ चुका है। और लिखने संबंधी समस्या डिसग्राफिया, ग्राफ से याद कर लेंगे तो ग्राफ जो है लिख के या जो है बनाया जाता है, तो लिखने संबंधी समस्या डिसग्राफिया। और पढ़ने वाली कई बार आ चुकी है Dislecxia. आगे देखेंगे गणितीय संबंधी समस्या, यानी कुछ कैलकुलेशन करने में अगर बच्चे को कोई समस्या आ रही है, जो बच्चा जोड़ना घटाना या फिर भाग करना, इसमें किसी प्रकार की समस्या बच्चों को होती है तो इसको डिसकैलकुलिया बोलते हैं। और कैलकुलिया से याद कर लेंगे, कैलकुलिया से कैलकुलेशन यानी कि जो गणितीय संक्रियाएं होती हैं उनमें अगर बच्चे को किसी प्रकार की समस्या होती है तो उसको डिसकैलकुलिया बोला जाता है। और अगला है बोलने, पढ़ने और लिखने, यानी जो हमने तीनों अलग अलग देखा, ये अगर किसी एक ही बच्चे में पाई जाती है तीनों समस्याएं, बोलने, पढ़ने और लिखने में, तीनों में बच्चा जो है समस्या का अनुभव कर रहा है तो उसे डिस्प्रैक्सिया बोला जाता है। ये एग्जाम में आ चुका है और इसको आप लोग ध्यान देके थोड़ा पढ़ेंगे। बोलने, पढ़ने और लिखने संबंधी समस्या किसी बच्चे में, एक ही बच्चे में पाई जा रही है तीनों प्रकार की समस्या, तो उसको क्या बोलेंगे, डिस्प्रैक्सिया। अगला है तर्क ना कर पाना, या किसी बच्चे में इस प्रकार का कोई पाया जा रहा है कि वो जो है तर्क नहीं कर पा रहा है, चिंतन नहीं कर पा रहा है, या किसी भी चीज़ को बार बार याद करता है और भूल जाता है, यानी कि स्मरण शक्ति का कमज़ोर होना, तो इसे डिमोन्सिया बोला जाता है। डिमोन्सिया, इसको ये भी आपके जो है कई बार स्टेट लेवल एग्जाम में पूछा गया है टीटी में। डिमोन्सिया, तर्क ना कर पाना, चिंतन या फिर स्मरण शक्ति का कमज़ोर होना, तो इस प्रकार में जो बच्चों में पाया जाता है उसको डिमोन्सिया बोला जाता है। नेक्स्ट है सीखने की अक्षमता। सीखने की अक्षमता को एलेक्सिया बोला जाता है। और सीखने की अक्षमता का मतलब हो गया कि कोई बच्चा जो है किसी भी टॉपिक को सीख ही नहीं पा रहा है, उसका अधिगम जो है वहाँ पर अधिगम में अवधान उत्पन्न हो रहा है, तो इसको क्या बोलेंगे, एलेक्सिया। नेक्स्ट है भाषा संबंधी समस्या। भाषा भाषा संबंधी समस्या यानी कि बच्चा जो है किसी भी भाषा या किसी भी लैंग्वेज को पढ़ने में जो है उसको समस्या उत्पन्न हो रही है तो उसे अफेसिया या भाषाघात बोला जाता है। तो ज़्यादातर एग्जाम में अफेसिया ही पूछा जाता है, भाषाघात ऑप्शन में नहीं रहता है। तो भाषा संबंधी जो समस्या होती है उसको अफेसिया बोला जाता है। गति कौशल संबंधी समस्या, ये भी जो है भाषा से संबंधित है, जो जो लैंग्वेज फ्लुएंसी बोलते हैं जिसको, जो गति कौशल होता है, ये अगर किसी बच्चा में जन्मजात होती है, यानी कि उसको जन्म से ही उसके माइंड में या उसके कुछ प्रॉब्लम है जिससे वो किसी भी विचार को ठीक ढंग से व्यक्त नहीं कर पाता है, तो उसको डिस्पेजिया बोला जाता है। आपके ऑप्शन में डिस्पेजिया होगा। तो गति कौशल यानी कि भाषा की जो गति होती है, जो फ्लुएंसी होती है, उसको बच्चा जो है ठीक से नहीं कर पाता है, तो डिस्पेजिया बोला जाता है। और नेक्स्ट है अपने आप को दूसरों से अधिक सुंदर या बुद्धिमान समझना है। ये भी जो है बच्चों में काफ़ी अधिक पाया जाता है कि कुछ बच्चे होते हैं जो अपने आप को दूसरे बच्चों से अधिक बुद्धिमान समझते हैं या फिर दूसरों से अधिक सुपीरियर या फिर सुंदर बोल सकते हैं, सुंदर भी समझते हैं। इस प्रकार की जो समस्या होती है इसको डिस्मॉर्फिया बोला जाता है। तो डिस्मॉर्फिया क्या होती है कि जो बच्चे अपने को दूसरे से अधिक बढ़कर समझते हैं या दूसरों से अधिक बुद्धिमान समझते हैं या सुंदर समझते हैं, इसको इस जो है विकार को डिस्मॉर्फिया बोला जाता है। नेक्स्ट है तनाव संबंधी समस्या, या आजकल जो है बच्चों में ज़्यादातर होती है, खासकर एग्ज़ाम टाइम पे। तो जब एग्ज़ाम आता है तो बच्चों में एक तनाव उत्पन्न हो जाता है कि उनको जो है सिलेबस को लेके या फिर पढ़ाई को लेकर, तो इस प्रकार का जो बच्चों में तनाव संबंधी समस्या होती है उसको डिस्थीमिया बोला जाता है। कई बार एग्ज़ाम में आ चुका है ये। तो तनाव संबंधी समस्या होगी डिस्थीमिया। और कम आयु में वृद्धावस्था के लक्षण, अगर किसी बच्चे में इस प्रकार का कोई लक्षण पाया जा रहा है कम आयु में, उसे लग रहा है कि वृद्धावस्था के लक्षण मिल रहे हैं तो उसको तो प्रोजेरिया बोला जाता है उसको। ज़्यादातर ये जो है जन्मजात होती है या फिर किसी प्रकार की बीमारी से होता है, तो कम आयु में वृद्धावस्था के लक्षण प्रोजेरिया बोला जाता है। नेक्स्ट होगा भोजन ग्रहण संबंधी समस्या। इसमें क्या होता है कि बच्चा जो है, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनको ये पता ही नहीं चलता कि जो है उनको भूख लगी है कि नहीं, उनको कुछ भी देते जाओ खाते जाते हैं। कुछ तो ऐसे होते हैं और कुछ ऐसे होते हैं कि जो बच्चे होते हैं उनको खाने का मन ही नहीं करता। इस प्रकार की जो बच्चों में समस्या होती है इसको बुलीमिया बोला जाता है। बुलीमिया कई बार एग्जाम में आ चुका है, भोजन ग्रहण संबंधी समस्या। तो इतनी प्रमुख समस्याएं थीं जो आपके tet के एग्जाम में कई बार पूछी गई हैं, तो इनको आप लोग अच्छे से याद कर लीजिए। एक दो बार आप वीडियो देखेंगे तो आपको याद हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका धन्यवाद।